सभी एनिमे फैंस का स्वागत है। आज हम सीजन दो के रिकैप के साथ Arifureta की एक्शन से भरपूर दुनिया में जाने वाले हैं। अगर आपको सीजन एक का एक refresher चाहिए तो हमारा पिछला रिकैप वीडियो ज़रूर देखें। इस दूसरे सीजन में हम Hajime नागुमो और उसकी लगातार बढ़ती पार्टी को फॉलो करते हैं, क्योंकि वे मिस्टीरियस भूल भुलैया से अपनी जर्नी जारी रखते हैं, नए दुश्मनों का सामना करते हैं और इस दुनिया की चौंकाने वाली सच्चाइयों का पता लगाते हैं जिसके लिए उन्हें बुलाया गया है। volcanic खतरे, पॉलिटिकल साजिश और दिल दहला देने वाले सैक्रिफाइसेस से भरी इस दुनिया के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि हम Arifureta Season 2 के की इवेंट्स को देखेंगे।
俺はまだまだ戦えるぞ。
कोकी दूसरों के साथ कासल में लौटता है, इस बात से निराश कि काओरी ने न केवल Hajime के लिए अपने प्यार को कबूल किया था, बल्कि उसके साथ रहने के लिए ग्रुप को भी छोड़ दिया। इस बीच Hajime का ग्रुप ग्रुएन डेजर्ट की जर्नी करता है, जहां उन पर कई सैंड वर्म्स द्वारा हमला किया जाता है। मॉन्स्टर्स को हराने के बाद वे अंकाजी के ड्यूक के बेटे विजय फ्यूएवर्ड जेंगन नामक एक नोबल को बचाते हैं। विजय एक अजीब कंडीशन से अफेक्टेड है जो उसके शरीर में माना को ओवरलोड कर देती है, जो उसे लगभग मार देती है। वह बताता है कि अंकाजी एक भयानक सिचुएशन में है, इसकी वाटर सप्लाई जहरीली हो गई है, जिससे लोगों में विजय को अफेक्ट करने वाली उसी माना ओवरलोड बीमारी के लक्षण दिखने लगे हैं। Hajime और लड़कियां जल्द ही अंजाकी के लोगों की मदद करने का फैसला करती हैं। इस बीच डीमन आर्मी के जनरल फ्रीड को सबसे पहले Hajime के हाथों कैटलिया की मौत, फिर मॉन्स्टर आर्मी के विनाश के बारे में बताया जाता है। फ्रीड लड़ाई में Hajime का सामना करने और उसे मारने की तैयारी शुरू कर देता है। Hajime की पार्टी अंकाजी पहुंचती है, जहां वे कर्स से अफेक्टेड लोगों की मदद करते हैं और एक मॉन्स्टर को मार देते हैं, जहां काओरी म्यू के साथ बीमारों का इलाज करने के लिए पीछे रुकती है। Hajime और बाकी पार्टी ग्रुएन वॉल्केनो में जाते हैं, जो तीसरी भूलभुलैया की साइट है। ग्रुप पिघले हुए लावा की बड़ी नदियों से होते हुए आगे बढ़ता है और कोर तक पहुंचता है, जहां सौ मॉन्स्टर्स निगरानी रखते हैं। Hajime और लड़कियां कोर की रक्षा करने वाले मॉन्स्टर्स पर आसानी से हमला करती हैं, लेकिन जैसे ही वे उनमें से आखिरी को मारते हैं, लाइट की एक बड़ी बीम Hajime पर पड़ती है। उसकी सुरक्षा के लिए बेहद चिंतित वे उसे बचाने के लिए आते हैं, फिर जवाबी हमला करने के लिए तैयार हो जाते हैं।
Hajime फ्रीड के सरप्राइज अटैक से घायल हो जाता है, लेकिन एडवांटेज होने के बावजूद वो लड़ाई में Hajime की पार्टी को हरा नहीं पाता है। जाने से पहले फ्रीड उन कंट्रोल्स को डिस्ट्रॉय कर देता है जो वोल्केनो को फटने से रोकते हैं और Hajime और बाकी लोगों को अंदर फंसा देता है ताकि विस्फोट से उनकी मौत हो जाए। वोल्केनो के बंद होने से पहले Hajime टियो को कहता है कि वह जल्दी से भागकर अंकाजी में काओरी और म्यू से मिल जाए, जबकि वह और बाकी लोग दूसरे रास्ते की तलाश करते हैं। इस बीच पैलेस में शिजुकु को प्रिंसेस लिलियाना इन्फॉर्म करती है कि राजा Hajime को उसकी सोच के लिए विधर्मी घोषित करने का इरादा रखता है। डेसुके हियामा, वह स्टूडेंट जिसने जानबूझकर Hajime को निशाना बनाया था, काओरी द्वारा अपने प्यार को कबूल करने के बाद Hajime के साथ जाने से लगातार निराश होता जा रहा है। इस बीच एक क्लासमेट जिसकी पहचान एक मिस्ट्री है, बताता है कि वे सभी जानते थे कि डेसुके ने जानबूझकर ऑर्कस में Hajime को मारने की कोशिश की थी। यह रहस्यमय व्यक्ति डेसुके के पास जाता है, अलायंस का ऑफर देता है और कहता है कि उसके पास एक्सेप्ट करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अपने पीछा करने वालों से मुश्किल से बचकर टियो अंकाजी लौटती है और काओरी और म्यू द्वारा उसका इलाज किया जाता है, जबकि Hajime, यूए और शिया भूल भुलैया के कोर तक पहुंचते हैं और Hajime द्वारा बनाई गई सबमरीन में भागने से पहले इसकी पावर को ले लेते हैं। कुछ समय बाद पार्टी समुद्र के बीच में फिर से इकट्ठा होती है और एरिसेन की सी सिटी में पहुंचती है, जो मरफोक का घर है, जहां म्यू अपनी मां से फिर से मिलती है। इस बीच शिजुकु आइको से सलाह लेती है और बताती है कि Hajime को उसके आदेशों का पालन करने से इनकार करने के लिए चर्च द्वारा ऑफिशियली विधर्मी करार दिया गया था। आइको यह भी बताती है कि राजा और नोबल्स दोनों अजीब तरह से बर्ताव कर रहे हैं और Hajime के हिसाब से वे न तो चर्च पर भरोसा कर सकते हैं और न ही गॉड एहिट पर, क्योंकि वह उनके असली ऑब्जेक्टिव को जानता है। पार्टी एरिसन से मेलोसिन के पानी के नीचे के ruins का पता लगाने के लिए निकलती है, जो चौथी भूल भुलैया की साइट है। जैसे ही वे ruins के अंदर अपना रास्ता बनाते हैं, उनका सामना एक पावरफुल मॉन्स्टर से होता है। जैसे ही ग्रुप पीछे हटता है, Hajime और काओरी दूसरों से अलग हो जाते हैं। यह जोड़ी भूल भुलैया के इल्यूजन वाले दुश्मनों से तब तक लड़ती रहती है जब तक कि उन्हें आराम करने और अपनी हालत के बारे में सोचने का समय नहीं मिल जाता। Hajime काओरी को खुद की तुलना करने और खुद को यूए से इंफीरियर महसूस करने के लिए डांट लगाता है, जो Hajime के साथ तब खड़ी थी जब उसे किसी की सबसे ज्यादा ज़रूरत थी, लेकिन वह दोहराता है कि यूए ही वह है जिसे वह प्यार करता है और कहता है कि अगर काओरी इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकती तो उसे पार्टी छोड़ देनी चाहिए। इस बीच कासल में वापस आइको को एक नन द्वारा किडनैप कर लिया जाता है, जबकि लिलियाना दूर से यह होते देखती है।
Hajime और काउरी एक साथ डंजन को एक्सप्लोर करते हैं, जब तक कि वे पास्ट का एक सीन नहीं देखते हैं, जहां एहिट के आने से जातियों के बीच की पीस ट्रीटी टूट जाती है। जैसे जैसे वे आगे बढ़ते हैं, एक स्पिरिट काउरी को वश में कर लेती है और Hajime को मजबूर करने का प्रयास करती है, लेकिन वह मना कर देता है और मैजिक बुलेट से उसे टॉर्चर करना शुरू कर देता है, जब तक कि वह काउरी के शरीर को छोड़ नहीं देती और जब तक कि काउरी अपनी पावर से उसे बाहर नहीं निकाल देती। फ्री होने के बाद काउरी Hajime को किस करती है और कहती है कि वह अभी भी उससे प्यार करती है और यूए के लिए उसकी फीलिंग्स के बावजूद उसके साथ रहना चाहती है। फिर दोनों भूल भुलैया के कोर में पहुंचते हैं, जहां वे दूसरों के साथ फिर से मिलते हैं। वो मॉन्स्टर जिसने पहले पार्टी पर हमला किया था, लड़ने के लिए वापस आता है, लेकिन Hajime द्वारा उसी सेंटिएंट फिश की मदद से हरा दिया जाता है जिसे उन्होंने फ्री किया था। इस बीच बाकी स्टूडेंट्स आइको के गायब होने से परेशान हैं, इस बात से अनजान हैं कि उसे डिवाइन माउंटेन पर बंदी बनाकर रखा गया है। Hajime और लड़कियां एरिसेन में कुछ दिन बिताती हैं। Hajime म्यू से अलग होने के बारे में सोचता है। एक बार जब उसकी माँ Hajime से कहती है कि वह उसके जाने से खुश होगी, तो Hajime म्यू से वादा करता है कि वह उसे वापस अर्थ पर ले जाएगा जब उसे वहां वापस जाने का रास्ता मिल जाएगा। जैसे ही पार्टी अपनी जर्नी जारी रखने के लिए रवाना होती है, लिलियाना महल से भाग जाती है, यह मानते हुए कि वह वहां किसी पर भरोसा नहीं कर सकती है और डीमन लॉर्ड की आर्मी इंसानों पर बड़े पैमाने पर हमला करने की तैयारी करती है। इस बीच कमांडर मेल्ड Hajime से मदद मांगने के लिए एक लेटर भेजने का सोचता है, तभी डाइसुके उससे बात करने के लिए आता है। मेल्ड के सबॉर्डिनेट्स में से एक को हिप्नोटाइज किया जाता है और वह उसे मारने का प्रयास करता है, और जब मेल्ड हमलावर से डाइसुके की रक्षा करता है तो डाइसुके उसे चाकू मार देता है। मेल्ड हमलावरों से बच निकलता है, लेकिन नॉइंट द्वारा उसे रोक लिया जाता है और मार दिया जाता है। इस बीच Hajime की पार्टी चोरों के एक ग्रुप से कुछ ट्रैवलर्स को बचाती है और लिलियाना से फिर से मिलती है, जो बताती है कि वह आइको को बचाने के लिए महल से भाग गई थी, जिसे डिवाइन माउंटेन पर रखा गया है, जो पांचवीं भूल भुलैया की साइट भी है। Hajime आइको को जेल से छुड़ाता है, लेकिन उन पर नोइंट द्वारा हमला किया जाता है, जबकि फरीड और उसके सबॉर्डिनेट्स के अंडर एक लाख मॉन्स्टर्स की आर्मी कैपिटल के पास पहुंचती है। प्रीस्ट्स के मैजिक से कमजोर और आइको को नुकसान से बचाने के कारण Hajime नॉइंट से सही से नहीं लड़ पाता है। यूए और शिया फरीड और उसके सोल्जर्स का सामना करते हैं और उन्हें हरा देते हैं, जिससे वह भागने पर मजबूर हो जाता है, जबकि काउरी और लिलियाना Hajime के बाकी क्लासमेट्स को ढूंढते हैं। टियो Hajime से जुड़ती है, जो उसे आइको को ले जाने को कहता है और अपना जवाबी हमला शुरू करता है।
खुद को रोकने के लिए कुछ भी नहीं बचा होने के कारण Hajime नॉइंट से लड़ता है और एक लड़ाई के बाद उसे हरा देता है। टियो और आइको अपनी शक्तियों को मिलाकर टेंपल पर हमला करते हैं, लेकिन सभी प्रीस्ट्स को मारते हुए मंदिर को पूरी तरह से नष्ट कर देते हैं। Hajime उन दोनों से मिलता है और लिबरेटर्स में से एक की स्पिरिट उन्हें भूल भुलैया के कोर में ले जाती है, जहां वे अपने रिवॉर्ड्स को क्लेम करते हैं। दूसरी तरफ स्टूडेंट्स को मॉन्स्टर के हमले के बारे में पता चलता है, जो एरी के कहने पर नाइट्स के साथ फिर से जुड़ जाते हैं, लेकिन एरी अपने क्लासमेट्स को धोखा देती है और अपने कंट्रोल में नाइट्स की मदद से उन्हें वश में कर लेती है। एरी बताती है कि उसने मॉन्स्टर्स का साथ दिया और अपने कंट्रोल में नाइट्स को मारने और उन्हें अनडेड में बदलने के लिए अपनी नेक्रोमेंसी का इस्तेमाल किया। वह यह भी मानती है कि उसका मेन ऑब्जेक्टिव कोकी को भी अनडेड में बदलना है, जिससे वह प्यार करती है, ताकि वह उसे अपने पास रख सके। काउरी और लिलियाना मदद करने के लिए आते हैं और काउरी अपनी पावर्स का यूज़ करके बाकी क्लासमेट्स को ठीक करती है, जो वापस लड़ना शुरू कर देते हैं। हालांकि डेसुके ने काउरी को बुरी तरह से घायल कर दिया और एरी ने उसे एक अनडेड में बदलने का प्लान बनाया ताकि वह उसे अपने साथ रख सके। आखिरी सेकंड में Hajime सामने आता है और अपनी मिनीगन का यूज़ करके सभी वश में आए नाइट्स को मार देता है। एरी मेल्ड को, जो अनडेड है, Hajime को मारने का ऑर्डर देती है। हालांकि अपनी आत्मा के आखिरी हिस्से से Hajime को उसके दुख को समाप्त करने की विनती करता है, जिसके लिए वह बिना किसी सवाल के सहमत हो जाता है। Hajime एरी को मारने ही वाला होता है कि डेसुके उस पर हमला कर देता है, जिसके परिणाम स्वरूप उसे बुरी तरह से मारा जाता है और उसे अखाड़े के बाहरी इलाके में फेंक दिया जाता है और मॉन्स्टर्स द्वारा खाए जाने के लिए छोड़ दिया जाता है। फ्रीड आता है और Hajime को शहर पर हमला करने वाले हजारों मॉन्स्टर्स को हराने की चुनौती देता है, जिसे वह अपने द्वारा बनाए गए एक स्पेस वेपन से आसानी से पूरा कर लेता है। एरी फ्रीड के साथ भागने में कामयाब होती है और Hajime की पार्टी काउरी का शरीर ले लेती है। उसके दिमाग में उसे पूरी तरह से पुनर्जीवित करने का प्लान होता है। Hajime और बाकी लोग काउरी की आत्मा को सुरक्षित रखने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन उसकी रिक्वेस्ट पर वे इसे नॉइंट की रिस्टोर्ड बॉडी में इम्प्लांट कर देते हैं ताकि वह अपनी कॉम्बैट एबिलिटीज़ को बढ़ा सके और साथ ही अपनी ओरिजिनल बॉडी को जापान लौटने के लिए सुरक्षित रख सके। Hajime बाकी स्टूडेंट्स को एहिट के असली इरादों के बारे में बताता है।
और कोकी कहता है कि उन्हें दुनिया को बचाने के लिए उससे लड़ना चाहिए, लेकिन Hajime जोर देकर कहता है कि उन्हें अपनी दुनिया में लौटने पर ध्यान देना चाहिए। इसके बावजूद स्टूडेंट्स Hajime के साथ शामिल होने का फैसला करते हैं और दो ग्रुप्स में डिवाइड हो जाते हैं। एक Hajime की पार्टी के साथ अगले भूल भुलैया में जाता है ताकि स्ट्रांग बन सके और दूसरा एहिट के प्लान्स को रोकने की कोशिश में लिलियाना को कैपिटल में एम्परर से मिलने के लिए ले जाता है। ये एपिसोड तब सेट होता है जब म्यू अभी भी ग्रुप में थी। जब काओरी कुछ ट्रैवलर्स को ठीक करती है तो शिया, टियो और म्यू यूए से उन्हें जादू सिखाने के लिए कहते हैं। Hajime उन्हें वार्निंग देता है कि ऐसा न करें, जो सही साबित होता है क्योंकि यूए के एक्सप्लेनेशंस बहुत कंफ्यूजिंग हैं और उनका कोई मतलब नहीं है। हालांकि काओरी भी लेसन में शामिल हो जाती है और सभी को हैरान करते हुए तुरंत एक फोर्स फील्ड स्पेल सीख लेती है। वे एक शहर में रुकते हैं और म्यू के कहने पर कपड़े बदलते हैं और देखते हैं कि यह कैसा है। म्यू यूए के कपड़े पहनती है, यूए टियो के कपड़े पहनती है, टियो म्यू के कपड़े पहनती है, शिया काओरी के कपड़े पहनती है और काओरी शिया के कपड़े पहनती है। Hajime इम्प्रेस होता है, लेकिन काओरी शिया के खुले हुए कपड़े से शर्मिंदा होती है। वापस स्विच करने और सड़क पर वापस जाने के बाद यूए परेशान होती है कि म्यू हमेशा उसे माँ के बजाय बड़ी बहन कहती है। म्यू उसे विश्वास दिलाती है कि वह उससे प्यार करती है और उसके सिर पर थपथपाती है, जिससे यूए एक इन्फेंट स्टेट में वापस आ जाती है, जिससे Hajime गाड़ी पर कंट्रोल खो देता है, क्योंकि वे कितने क्यूट दिखते हैं।